नमस्कार दोस्तों, अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, आखिरकार पृथ्वी पर हो क्या रहा है? कुदरत अपना कहर लगातार बरपा रही है, कभी उत्तराखंड में तो दोस्तों अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश में। जिस प्रकार से उत्तराखंड के चमोली जिले में जोशीमठ स्थान पर दोस्तों धरती फट रही है, दीवारें दोस्तों दरार पड़ रही है और धरती में से पानी अपने आप निकल रहा है। उसी प्रकार से दोस्तों बता दें कि उत्तर प्रदेश का जो अलीगढ़ है, यहाँ पर भी जोशीमठ जैसा खतरा दोस्तों मंडरा रहा है। कई घरों में दरार यहाँ पर भी आ गई हैं, लोगों में दोस्तों डर फैल रहा है। वहीं बता दें कि दोस्तों कई घर ऐसे हैं जहां पर दरारें आ गई हैं। जिले के कंवरीगंज इलाके में कुछ घरों में अचानक आई दरार से स्थानीय लोगों में दोस्तों डर का माहौल है। वहीं साथ ही बता दें कि स्थानीय निवासी शशि ने कहा, पिछले कई दिनों से हमारे कुछ घरों में दरारें आ गई हैं, जिससे हम लोग दोस्तों दहशत में रहने को मजबूर हैं। हमने इसकी शिकायत भी की है, लेकिन नगर निगम के अधिकारी कोई ठोस कार्रवाई नहीं कर रहे हैं और केवल आश्वासन दे रहे हैं। हम लोगों को डर है कि घर गिर सकता है। रिपोर्ट में बताया गया है कि स्थानीय लोगों के अनुसार सरकार की तरफ से स्मार्ट सिटी यो-, स्मार्ट सिटी योजना के तहत पाइपलाइन बिछाई गई थी, जो अब कथित तौर पर लीक हो रही है, जिससे इलाकों के कई घरों में दरारें भी आ रही हैं। एक स्थानीय, अफसा मसरूर ने कहा है कि तीन चार दिन हो गए हैं, हमने विभाग को इसके बारे में जानकारी भी दे दी है, लेकिन अभी तक कोई मदद नहीं की गई है। हमें डर में जीने के लिए मजबूर किया जा रहा है। उधर नगर निगम के अपर आयुक्त राकेश कुमार यादव ने मामले का संज्ञान लिया है और कहा है कि विभाग की तरफ से जरूरी कार्रवाई की जाएगी। यादव ने आश्वासन दिया, हमें अभी जानकारी मिली है कि जो अलीगढ़ का कावरीगंज क्षेत्र है, यहाँ पर कुछ मकानों में अचानक से जो दरार है, वीडियो में आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आ गई हैं। वहीं साथ ही बता दें कि मामला अभी पूरी तरह से संज्ञान में नहीं आया है और अब हम अपनी टीम को मौके पर भेजेंगे और नगर निगम की तरफ से जरूर कार्रवाई की जाएगी। हर अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक अपडेट मिल सके।